Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं एथलेटिक्स के थ्रोइंग इवेंट जिसके अंतर्गत discus throw, shot put, hammer throw, javelin throw, ये चार स्पर्धाएं आती हैं, उसमें से मैं Discus throw के बारे में बता चुकी हूँ एंड आज बताने वाली हूँ shot put and hammer throw से रिलेटेड सभी डाउट्स को क्लियर करने वाली हूँ। सभी चीजें डिटेल्स में बताई जाएंगी एमसीक्यूज के माध्यम से। दोस्तों सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा सभी क्वेश्चंस को। एंड दोस्तों यदि आप Physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल में सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज के क्वेश्चंस भी बनाए गए हैं एंड सिलेबस के अनुसार चैप्टर वाइज भी क्वेश्चंस बनाए गए हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर। सबसे पहले हम बात करेंगे Shot put की। जैसे कि दोस्तों shot put and hammer throw दोनों की मेजरमेंट सेम सेम होती है, बस कुछ अंतर होता है जिसको आप समझ लेंगे। क्वेश्चन है दोस्तों कि पुरुषों के लिए Shot put के सेक्टर का व्यास कितना होता है? तो दोस्तों Shot put के सेक्टर का व्यास होता है 2.135 मीटर। ठीक है, जैसे कि दोस्तों Shot put, hammer throw इन दोनों के सेक्टर का व्यास 2.135 होता है, जबकि Discus throw के सेक्टर का व्यास 2.50 मीटर होता है। ये ध्यान में रखिएगा, बस तीनों में यही डिफरेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों Shot put में लैंडिंग सेक्टर का कोण कितना हो, तो कितना होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है चौंतीस बानवे यानी चौंतीस दशमलव नौ दो अंश होता है। ये दोस्तों आपका shot put, hammer throw and discus throw इन तीनों के सेक्टर का जो कोण होता है चौंतीस बानवे ही होता है। ठीक है, चौंतीस दशमलव नौ दो अंश ही होता है, ये ध्यान में रखिएगा। एंड javelin_throw यानी कि भाला फेंक के सेक्टर का कोण उनतीस अंश होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों Shot put में रिटर्निंग लाइन की लंबाई कितनी होती है, तो 75 सेंटीमीटर। यानी आपको ध्यान देना है कि shot put, hammer throw, discus throw and javelin throw इन चारों में रिटर्निंग लाइन की लंबाई 75 सेंटीमीटर ही होता है। नेक्स्ट है दोस्तों Shot put में रिटर्निंग लाइन की मोटाई कितनी होती है, तो अक्सर सभी की 5 सेंटीमीटर ही होती है।
नेक्स्ट है Shot put का पुरुष के लिए कितना भार होता है? तो Shot put में जो गोला होता है उसका पुरुष के लिए भार 7.260 केजी होता है। एंड दोस्तों Hammer throw के लिए भी आपका हैमर का जो भार होता है पुरुषों के लिए इतना ही होता है 7.260 केजी, यानी कि Shot put और हैमर दोनों का मेजरमेंट सेम होता है महिला पुरुष दोनों के लिए, ये ध्यान में रखिएगा। एंड नेक्स्ट है Shot put का महिलाओं के लिए कितना भार होता है? तो दोस्तों चार केजी। और Hammer throw में हैमर का पूछेगा तो भी चार केजी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है Shot put का पुरुष वर्ग के लिए व्यास कितना होता है? तो इसका पुरुष वर्ग के लिए व्यास होता है 110 से 130 mm यानी मिलीमीटर। एंड नेक्स्ट है Shot put का महिला वर्ग के लिए व्यास कितना होता है? तो इसका होता है पंचानवे से 110 mm। नेक्स्ट दोस्तों पैरी ओब्राइन तकनीक का किस स्पर्धा में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इस तकनीक का प्रयोग Shot put में किया जाता है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों Shot put में ऑर्थोडॉक्स शैली, स्टाइल, पेरी ओब्राइन और डिस्को पर जो आधुनिक शैली है इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों Shot put में निम्न में से कौन सी तकनीकों का प्रयोग किया जाता है? तो कौन कौन से टेक्निक का प्रयोग किया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन है पेरी ओब्राइन, डिस्को पट, ऑर्थोडॉक्स। तो इन तीनों शैली का प्रयोग, टेक्निक का प्रयोग किया जाता है Shot put में, जिसमें से जो डिस्को पट शैली है वो आधुनिक शैली है। नेक्स्ट दोस्तों पैरी ओब्राइन नामक थ्रोअर किस देश का नागरिक था? तो यह अमेरिका का नागरिक था। नेक्स्ट है पैरी ओब्राइन नामक थ्रोअर ने किस ओलंपिक में प्रथम बार स्वर्ण पदक प्राप्त किया था? तो यह उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड ओलंपिक में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। नेक्स्ट है Shot put स्पर्धा में अगर थ्रोअर की संख्या आठ से अधिक हो तो कितने ट्रायल्स मिलेंगे? तो दोस्तों Shot put में यदि थ्रोअर की संख्या आठ से अधिक हो तो तीन ट्रायल मिलेंगे, यदि आठ से कम हो तो छह ट्रायल मिलेंगे। जैसे कि दोस्तों discus throw, shot put, hammer throw, javelin throw, इन तीनों में, इन चारों में यदि थ्रोअर की संख्या आठ से अधिक है तो तीन ट्रायल मिलेंगे एंड आठ से कम है तो छह छह ट्रायल मिलेंगे। ये आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट है, Shot put की स्पर्धा में क्या एक खिलाड़ी ग्लव्स पहन सकता है? तो नहीं। नेक्स्ट है, अगर Shot put स्पर्धा में थ्रोअर Shot put को प्रक्षेपित करने के पश्चात रिटर्निंग लाइन के आगे से चला जाता है तो क्या होता है? तो दोस्तों फाउल हो जाता है, उसको रिटर्निंग लाइन के आगे से नहीं निकलना है, पीछे से निकलना है। नेक्स्ट दोस्तों, स्टॉप बोर्ड नामक उपकरण का प्रयोग किस स्पर्धा में किया जाता है? तो यह स्टॉप बोर्ड का प्रयोग Shot put में किया जाता है। जैसे कि आपको ध्यान यही रखना है कि hammer throw and shot put दोनों का मेजरमेंट सेम होता है, बट उसमें Hammer throw में स्टॉप बोर्ड नहीं होता है और Shot put में स्टॉप बोर्ड होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों, स्टॉप बोर्ड की ऊंचाई कितनी होती है? तो स्टॉप बोर्ड की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है, स्टॉप बोर्ड की चौड़ाई कितनी होती है? तो 11.2 से 30 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Shot put स्पर्धा में अगर टाई पड़ जाए तो निर्णय किसके आधार पर लिया जाएगा? तो दोस्तों टाई यानी दोनों का बराबर होने पर, टाई होने पर निर्णय नेक्स्ट बेस्ट परफॉर्मेंस के आधार पर लिया जाएगा, यानी एक और मौका दिया जाएगा, उसमें जो बेस्ट परफॉर्मेंस करेगा उसको विजेता घोषित किया जाएगा। तो नेक्स्ट बेस्ट परफॉर्मेंस पर ध्यान दिया जाता है। अब हम बात करेंगे Hammer throw यानी कि तार गोला फेंक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस की। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि Hammer throw में सर्कल का व्यास कितना होता है? जैसे कि आप सही टिक लगा दिए होंगे, जैसे कि मैं बताया हूँ कि hammer throw and shot put दोनों के सेक्टर का व्यास 2.135 मीटर होता है। नेक्स्ट Hammer throw में थ्रोइंग सेक्टर का कोण कितना होता है? तो सभी के सेक्टर का कोण hammer throw, shot put and discus throw sector का कोण चौंतीस दशमलव नौ दो अंश होता है। एंड javelin_throw का कितना होता है? उनतीस अंश। नेक्स्ट Hammer throw में रिटर्निंग लाइन की लंबाई कितनी होती है? तो पचहत्तर सेंटीमीटर। नेक्स्ट है Hammer throw का व्यास पुरुष वर्ग के लिए कितना होता है? तो 110 से 130 एमएम। नेक्स्ट है हैमर का व्यास महिला वर्ग के लिए कितना होता है? तो पंचानवे से 110 एमएम, इतना ही होता है आपका Shot put में भी। नेक्स्ट है दोस्तों, हैमर का पुरुष वर्ग के लिए भार कितना होता है? तो कितना होता है? जितना Shot put का होता है उतना ही, ठीक है, seven point two six zero K G. Next है हैमर का महिला वर्ग के लिए कितना भार होता है? तो चार के जी होता है, ठीक है, यानी कि हैमर और गोला दोनों का मेजरमेंट सेम है। नेक्स्ट है Hammer throw में पुरुष वर्ग के लिए तार की लंबाई कितनी होती है? इसको आपको ध्यान में रखना है। तो इस तार की लंबाई होती है 1175 से 1215 एमएम यानी मिलीमीटर। नेक्स्ट है Hammer throw में महिला वर्ग के लिए तार की लंबाई कितनी होती है? तो यह होता है 1160 से ग्यारह सौ पंचानवे एमएम।
नेक्स्ट है दोस्तों, Hammer throw के कैग में कितने जाल लगते हैं? जैसा कि कैग है उसी के अंदर ग्राउंड बना होता है Hammer throw का, तो उसमें आपके सात जाल लगे होते हैं, जबकि Discus throw में छह जाल होते हैं। नेक्स्ट है, Hammer throw में कैग में जालों की चौड़ाई कितनी होती है? तो दो दशमलव सात चार मीटर। नेक्स्ट है, Hammer throw में कैग की ऊंचाई कितनी होती है? तो सात मीटर होती है। ठीक है, तो दोस्तों ये हमने जाना तार गोला फेंक यानी Hammer throw एंड गोला फेंक यानी Shot put से रिलेटेड मेजरमेंट्स एंड उससे रिलेटेड क्वेश्चंस। दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए और डेली बेसिस पे मेरे चैनल पे बने रहिए बेहतरीन तैयारी के लिए। एंड नेक्स्ट को नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगी भाला फेंक यानी कि javelin throw पर। तो दोस्तों ये सभी में जो भी डाउट होगा आप मुझसे पूछ सकते हैं। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।